नमस्कार दोस्तों, मैं Umesh Sharma chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज की वीडियो में बात करेंगे nifty banknifty की। आज के बाजार में क्या घटा और आने वाले ट्रेडिंग सेशन में क्या घट सकता है, कौन से कौन से अपॉर्चुनिटीज आपको फाइंड करनी है, कौन से कौन से लेवल्स है जिनका आपको ध्यान रखना है और किसके अकॉर्डिंगली बाजार रिएक्ट करेगा, ये सारी एनालिसिस मैं आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। तो आज की वीडियो काफी इंटरेस्टिंग है, शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अब सबसे पहले लेके जाऊंगा आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम चैनल अगर आपने ज्वाइन नहीं करा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसके थ्रू आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं। Chart Analysis के नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब दोस्तों कुछ रिकमेंडेशंस थी, रिकमेंडेशंस बेसिकली नहीं थी, कुछ चार्ट पैटर्न्स थे जो आज मॉर्निंग में हमने आपको सेंड किए थे। अब सबसे पहला तो दोस्तों मैसेज आपको जो हमारे हमारी तरफ से मिला था वो था nifty का। nifty में पहले हमने यहाँ पे एक लो ब्रेक हुआ था nifty का। हम जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाना चाहूँगा कि जब nifty चल रहा था 21,691 के आसपास, तो बताया था कि भाई nifty का सपोर्ट है जो ब्रेकडाउन हुआ है, और उसके बाद nifty ने 21,621 के आसपास का लो बना भी दिया था। और इसके बाद फिर एक मैसेज हमने किया था जिसमें हमने एक पैटर्न आपको भेजा था कि जिसमें एक हैमर बना हुआ था, उसके अकॉर्डिंगली इक्कीस हज़ार सात सौ उनतालीस पे वहाँ पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी फाइंड हुई थी और उसके बाद जो हाई बना फिर वो इक्कीस हज़ार आठ सौ के ऊपर भी बाजार गया था। ये सारी चीज़ें हम अपने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर देते हैं, आप जाके एक बार चेकआउट कर सकते हैं। हमारे जो एक ब्रेकडाउन का मैसेज था सपोर्ट के नीचे वो भी आज अचीव हुआ। और उसके बाद जब हमने बताया था कि भाई हैमर बना है, ट्रेंड लाइन के ऊपर बाजार चल रहा था, तो उसके अकॉर्डिंगली नहीं बाजार में 60-70 पॉइंट्स का एक एक राइज देखने को मिला। बट मैं आज इसके बारे में बात नहीं करने वाला, मैं बात करने वाला हूं कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में क्या लग रहा है, क्योंकि जो हो चुका वो हो चुका। अब बात करेंगे मंडे के लिए, और मंडे को बाजार क्या हो सकता है, कौन से कौन से चांसेस हैं जिसको आपको ध्यान रखना है, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज है और पूरा वीक आने वाला वीक क्या रह सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, वन डे का चार्ट आपके सामने लगा देता हूं। चार्ट को थोड़ा करता हूं जूम और यहाँ पे वन डे का चार्ट आपके सामने लगाता हूँ। अब वन डे के चार्ट में दोस्तों, यानी कि डेली के चार्ट में जिसमें दिन में एक कैंडल बनती है, कुछ चार्ट आपको कुछ इस तरीके के दिखाई दे रहा है। अब इसको बिल्कुल अच्छी तरीके से समझेंगे कि ये अभी बाजार क्या लग रहा है, बाजार की पिक्चर क्या है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बोलना चाहूंगा डबल टॉप पैटर्न है, जिसके बारे में पहले भी चर्चा कर रहा था, क्योंकि आज मैं पंद्रह दस पंद्रह मिनट के चार्ट के बारे में बात नहीं करने वाला, क्योंकि मैं नेक्स्ट वीक में क्या घट सकता है, क्या ट्रेंड रह सकता है, उसके बारे में बात करूंगा। तो उसके लिए हमें थोड़े बड़े टाइम फ्रेम का चार्ट देखना पड़ेगा। तो डबल टॉप है और साथ साथ नेगेटिव डाइवर्जेंस है। अब नेगेटिव डाइवर्जेंस में आप एक चीज आप नोटिस करेंगे कि पहले बार्स ऊपर थे, पूरी तरीके से टॉप पे थे जब बाजार यहाँ पे चल रहा था। आप देखेंगे क्योंकि मैं यहाँ पे अगर हॉरिजॉन्टल लाइन भी ड्रॉ करता हूँ तो बाजार यहाँ पे काम कर रहा था। वर्टिकल लाइन अगर मैं यहाँ पे प्लॉट करता हूँ तो।
उसके बाद आप देखेंगे ये लेवल कौन सा है। सबसे पहले दोस्तों आप ये लेवल फाइंड करने की कोशिश करेंगे। ये लेवल जो बनता है वो बनता है बीस हज़ार छः सौ चौदह रुपये का। ध्यान में रखना दोस्तों, बीस हज़ार छः सौ चौदह रुपये का, छः सौ पंद्रह या छः सौ रुपये का हम लेवल मान के रखो, ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स हंड्रेड के आसपास। अब क्या हुआ, बाजार लगातार ऊपर की तरफ जाया जा रहा है और यहाँ पे एक डबल टॉप पैटर्न बना जिसमें डबल टॉप के साथ एक शूटिंग स्टार भी देखने को मिला। इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने पहले भी वीडियो बनाई हुई है। अब शूटिंग स्टार पैटर्न देखने को मिला, साथ साथ शूटिंग स्टार की जो सेलिंग की कंफर्मेशन थी वो भी आपको यहाँ पे देखने को मिल चुकी थी। तो डेली के चार्ट पे डबल टॉप बना है, शूटिंग स्टार पैटर्न बना है, शूटिंग स्टार के अकॉर्डिंगली सेलिंग की कंफर्मेशन बनी। जो सबसे ध्यान देने वाली बात यह है कि जब यहाँ पे नेगेटिव डाइवर्जेंस देखने को मिले तो नेगेटिव डाइवर्जेंस देखें तो बाजार ऊपर की तरफ जा रहा है लगातार और यहाँ पे बार्स नीचे की तरफ जा रहे हैं। तो दो दिन बार्स जो थे वो पॉजिटिव हुए थे, आप देख पा रहे हो दो दिन बार पॉजिटिव हुए थे, बट अभी दो दिन में, यानी कि इससे पहले जो दो दो बार्स थे वो पॉजिटिव थे, बट दो दिन में बाजार में हल्का फुल्का सा फॉल देखने को मिला। हालांकि आज बाजार थोड़ा सा बुलिश था, अगर आप देखेंगे तो ग्रीन कैंडल थी, बट फिर भी बार्स जो है आप देखेंगे दोस्तों वो पूरी तरीके से रेड है, यानी कि जो ग्रीन बार्स में कन्वर्ट हुए थे, जो ग्रीन बार्स बने थे वो रेड में कन्वर्ट हो चुके हैं। तो यहाँ पे सेलिंग की कंफर्मेशन एक एमएसीडी से भी आपको देखने को मिल गई है। तो first confirmation double top pattern जो कि चार्ट पैटर्न है, सेकंड कंफर्मेशन इसमें शूटिंग स्टार है, थर्ड कंफर्मेशन इसमें क्या है, इंडिकेटर्स है। तो तीनों की इसमें सेलिंग कंफर्मेशन आ चुकी है और इसके अकॉर्डिंगली जो टारगेट बनता है, अगर मैं nifty की बात करूं दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको ये नहीं कह रहा कि आप कोई कॉल ऑप्शन बाय कर लो, पुट ऑप्शन बाय कर लो, nifty सेल कर दो, क्योंकि मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर नहीं हूँ। यहाँ पे मैं आपको बाय सेल की सलाह नहीं दे सकता, यहाँ पे मैं आपको एनालिसिस करा बता रहा हूँ और उस एनालिसिस के हिसाब से जो आपको सही लग रहा है वो आपको आप, आप, अपने अकॉर्डिंगली आप कर सकते हैं। तो अब इसके अकॉर्डिंगली जो nifty लग रहा है वो लग रहा है भाई इक्कीस हज़ार तीन सौ के आसपास की रेंज इसमें बनती है। बट एक चीज़ का ध्यान रखना दोस्तों, जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये मेरा अंदाज़ा है, जो मेरा कुछ सालों का एक्सपीरियंस है, जो कि मैंने जो पंद्रह साल से मैं काम कर रहा हूँ बाजार में, उसके अकॉर्डिंगली मेरे को ये लग रहा है कि जो बार्स यहाँ पे थे तो यहाँ पे गैप बना हुआ था, आप देख रहे हैं दोस्तों एक गैप था, और अगर फॉल आता है बाजार में तो मुझे लग रहा है कि एक बार गैप ये फिल हो सकता है। और ये गैप कौन सा है दोस्तों उसके बारे में बात करूंगा, वो है बीस हज़ार तीन सौ के आसपास। अब मुझे पता है काफ़ी लोग कमेंट में बोलेंगे अरे भाई इतनी बड़ी गिरावट के आप आप बोल रहे हो, इतनी गिरावट कैसे आ सकती है बाजार में, इलेक्शन है, ये है वो है। भाई ठीक है, इलेक्शन है, जो भी है, जो भी फंडामेंटल रीज़न है, मैं मानता नहीं हूँ दोस्तों। मैं टेक्निकल एनालिस्ट हूँ, मैं अपने चार्ट की सुनता हूँ, बाकी मैं किसी की नहीं सुनता। चाहे भगवान भी आगे बोल दे कि भाई स्टॉक बढ़ने वाला है या फिर nifty में तेजी आने वाली है, मैं बोलूँगा कि भाई मेरे हिसाब से मेरा चार्ट ही भगवान है। अगर मेरे चार्ट ने बोला तो मैं खरीदूंगा, अगर मेरे चार्ट ने नहीं बोला तो मैं नहीं खरीदूंगा। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, Stop Loss हिट होगा। तो मैंने तो भाई अपना जो गुरु है, मैंने अपना भगवान है, मैंने चार्ट को माना हुआ है, मैं चार्ट ही की सुनता हूँ। और इसलिए मुझे जो लग रहा है, जो मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, वो ये कह रहा है कि बाजार ना एक बार काफ़ी काफ़ी अच्छी गिरावट भी दे सकता है। मैं नहीं कह रहा कि अगले हफ्ते दे सकता है, आने वाले महीनों में भी दे सकता है, बट मुझे बाजार की जो सिचुएशन है वो ठीक नहीं लग रही। बट फिर भी भाई अब हम तो भगवान है नहीं, अब हमें तो हम गलत भी हो सकते हैं, सही भी हो सकते हैं, बट उस केस में अगर मान लो Stop Loss होता है तो वो क्या होता है, वो है शूटिंग स्टार के हाई का, जो कि बनता है बाईस हज़ार एक सौ छब्बीस का। अगर मान लो आ, मुझे लग रहा है कि भाई बाजार में गिरावट थी, बाजार में गिरावट आ सकती है, बट फिर भी यार कुछ नहीं पता, बाजार है, अगर बाजार बाईस हज़ार के ऊपर चलना स्टार्ट हो जाएगा तो फिर वहाँ से मैं, अगर मेरी कोई पोजीशन होगी सेलिंग की तो मैं वहाँ से एग्जिट कर दूंगा, क्योंकि आप हमेशा सही नहीं हो सकते, आप गलत भी हो सकते हैं, सिचुएशन चेंज हो सकती है, कोई भी चीज़ें हो जाए, कुछ भी रीज़न हो, बट आप सिचुएशन के हिसाब से अपनी पोजीशन जो है वो रिवर्स करना सीख लो। तो मेरे हिसाब से आज की सिचुएशन देख के मुझे लग रहा है बाजार गिरेगा। अब जैसे कि एग्जांपल के तौर पे मुझे लग रहा है कि भाई बादल छाए हुए हैं, बारिश हो सकती है, तो मैं छाता लेके बाहर निकल गया। अब थोड़ी देर बाद क्या हुआ, धूप खिल गई, अब वो छाता मेरे लिए बोझ बन गया। अब मैं सोचूंगा यार एक फालतू में छाता लेकर आ गया, बट उस टाइम पे जो मैंने डिसीजन लिया था कि भाई बादल छाए हुए हैं, बारिश हो सकती है, वो मेरा डिसीजन सही था। अब सिचुएशन चेंज होगी, मौसम चेंज हो गया, तो इसमें मेरी गलती नहीं है ना। तो वही चीज़ एनालिसिस के ऊपर है, क्योंकि अभी सिचुएशन तो ये है कि भाई बारिश आएगी, बादल छाए हुए हैं, बारिश आएगी, थोड़ी देर बाद धूप खिल जाए, कोई न्यूज़ आ जाए, तो फिर वो आप फिर उसमें ये मत सोचना कि यार मैं तो कुछ और सोच के चला था, कुछ और हो गया। ये चीज़ें होती हैं। अगर आप ट्रेडिंग लाइन में हैं, ट्रेडिंग कर रहे हैं, आप चाहे कितने टाइम से कर रहे हैं, चाहे नए हैं चाहे पुराने हैं, यार ये सबके साथ होता है। सर हर बंदा अपनी एनालिसिस के अकॉर्डिंगली ट्रेड करता है और उसके बाद एनालिसिस गलत हो जाती है तो कई लोग ना अपने आप को कोसने लग जाते हैं, बट आप अपने आप को मत कोसो। आप ये सोचो कि पहले भी ऐसे एनालिसिस से आपने कई बार पैसा कमाया, अगर एक दो बार गवा भी दिया तो कोई दिक्कत नहीं, ये पार्ट ऑफ द गेम है, पार्ट ऑफ द बिजनेस है, पार्ट ऑफ द ट्रेडिंग है। तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना। तो ये पूरी एनालिसिस मैंने आपको nifty की करके बताई है, बहुत ज़्यादा डिटेल में समझाया है, आशा करूंगा आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। बाकी अगर मैं आवरली चार्ट की बात करूँ यहाँ पे, तो आवरली चार्ट में nifty की ही अगर मैं बात करता हूँ तो nifty में यहाँ पे nifty का अभी लो जो है वो twenty one thousand six fifty twenty के आसपास, इक्कीस हज़ार छः सौ बीस के नीचे ही इसमें एक वीकनेस देखने को मिल सकती है। तो आपको एक सपोर्ट मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों, इक्कीस हज़ार छः सौ बीस रुपये का है। अगर बाजार इक्कीस हज़ार छः सौ बीस के नीचे जाता है तो फिर इसमें एक शार्प फॉल देखने को मिल सकता है। अब आप ये बोलोगे कि यार अभी तो आप कह रहे थे कि ओवरऑल गिरावट है, बट इक्कीस हज़ार छः सौ बीस क्यों कह रहे हो? क्योंकि वो मैं स्मॉलर टाइम फ्रेम का चार्ट देख के बता रहा हूँ। बट अगर बड़े पिक्चर की बात करूँ तो उसमें अभी भी सेलिंग ही मुझे दिखाई दे रही है। बाकी दोस्तों एक चीज़ और थी, थर्टी मिनट का चार्ट पे आज एक स्मॉल, एक छोटी सी एक, एक पैटर्न बना था, हैमर बना था, इसके बारे में मैंने टेलीग्राम में दिखाया था, मैं दोबारा से दिखा देता हूँ। यहाँ पे टेलीग्राम चैनल पे हमने एक मैसेज करा था, ये मेरा एनालिसिस थी जब nifty का रेट चला था इक्कीस हज़ार सात सौ उनतालीस रुपये के आसपास, तो बताया था हैमर है, ट्रेंड लाइन का ब्रेक ब्रेकआउट ब्रेकआउट हुआ है, इसमें बाइंग बन सकती थी, ठीक है। और उसके बाद क्या हुआ मैं चार्ट पे आपको दिखा देता हूँ। ये छोटी छोटी चीज़ें दोस्तों आपको समझनी पड़ेंगी। तो ये हैमर था जिसके बारे में हमने प्रिडिक्ट करा था, और इसके बाद जो हाई बना वो इक्कीस हज़ार आठ सौ तीन के आसपास का हाई बना था मेरे ख्याल से, हाँ जी इक्कीस हज़ार आठ सौ चार के आसपास का ही बना था। तो सिक्सटी पॉइंट्स के आसपास 65 पॉइंट्स के आसपास इस पर तेजी देखने को मिली। तो एक छोटा सा रिएक्शन था वो एकदम से देखने को मिला। तो अगर आप इंट्राडे में काम करना चाहते हो तो 30 मिनट 15 मिनट के चार्ट को फॉलो करिए, छोटे छोटे आपको ट्रेड्स मिलेंगे। ऐसा नहीं है कि आपको ये नहीं सोचना कि यार मैंने तो सेलिंग का अपना बना रखा है तो सेलिंग ही करूंगा मैं, ऐसा नहीं है। जब आपको स्मॉल पैटर्न्स भी मिले तो उसके अकॉर्डिंगली आप अपनी पोजिशन रिवर्स भी कर सकते हो, बट आपको ये पता होना चाहिए कि ओवरऑल गिरावट है तो मैं कोई पोजिशन ओवरनाइट बाय करके छोड़ूंगा नहीं, इसका थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। अब हम जाते हैं जी bank nifty पे। bank nifty का चार्ट आपको दिखा देते हैं। मैं आशा करूंगा जो जो पॉइंट्स मैं बता रहा हूं वो आपको समझ में आ रहे होंगे, वो नहीं समझ में आते तो डिस्क्रिप्शन पे आप या फिर आप कमेंट बॉक्स को कमेंट कर दीजिएगा, उसमें हम आपको अच्छी तरीके से और डिस्क्राइब कर देंगे। तो भाई ये है bank nifty का चार्ट, और bank nifty का हम वन डे का चार्ट लगा लेते हैं। तो वन डे के चार्ट पे पिक्चर थोड़ी सी ऐसी दिख रही है, यानी कि अगर आप nifty का चार्ट देखते हो, bank nifty का चार्ट देखें तो बिल्कुल उल्टा है। पहले के टाइम में क्या होता था, nifty और bank nifty का चार्ट ऑलमोस्ट सेम ही होता था, पर आज के टाइम में nifty बुलिश है, bank nifty बेरिश है। bank nifty 500 पॉइंट गिरी हुई है तो nifty भाई 100 पॉइंट ही गिरी हुई है, या फिर 50 पॉइंट ही गिरी हुई है। तो कहीं ना कहीं अगर पहले क्या होता है दोनों एक साथ चलते था, वो एक साथ नहीं चल रहे हैं और हमें एक साथ लेके चलना भी नहीं है, सबकी एनालिसिस अलग अलग करनी है। अगर हम यहाँ पे बात करें bank nifty की बात करें, मैं इसका ना एक काम करता हूँ, वन आवरली का ही चार्ट लगा देता हूँ डेली की जगह। तो वन आवरली चार्ट पे आपको कुछ पिक्चर इस तरीके की दिखाई दे रही होगी। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा कि अभी ये एक रेंज में चल रहा है, ठीक है, ये एक रेंज में है और ये भी एक पैटर्न हो सकता है। और आपको कहना चाहूँगा कि अभी इसका जो रेजिस्टेंस लेवल है, आ, मैं bank nifty की बात करूँगा, वो है 45,900 का, 45,900 का इसका एक क्रूशियल रेजिस्टेंस है। अगर बाजार रेजिस्टेंस के ऊपर जाता है, दो बुलिश कैंडल बनाता है पंद्रह मिनट के चार्ट पे, तो वहां पे एक बाय अपॉर्चुनिटी आप फाइंड कर सकते हैं। और अगर बाजार यहाँ से ये लो ब्रेक करता है 44,900 के आसपास, मैं लिख देता हूँ 44,900, हालांकि मैं मानता हूँ कि 1000 पॉइंट का इसमें अभी डिफरेंस है, बट उसके नीचे फिर आपको जो नेक्स्ट लेवल देखने को मिलेगा दोस्तों, वो देखने को मिलेगा फिर 44,400 के आसपास, 44,400। तो ये रेंज है, इस रेंज में बाजार चलेगा। आप कभी भी इस रेंज तक आता है बाजार तो एक बाय अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं, और जब बाजार यहाँ पे जाता है तो यहाँ पे एक सेल अपॉर्चुनिटी फाइंड कर सकते हैं, और अगर ब्रेकआउट होता है तो फिर से बाय अपॉर्चुनिटी बन जाती है। तो रेंज में खेलिए, आप ट्रेंड लाइन का यूज़ करिए, ज़्यादा से ज़्यादा Support & Resistance का यूज़ करिए, horizontal line, vertical line, horizontal line का यूज़ करिए Support & Resistance में, और उसके अकॉर्डिंगली छोटे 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 आप अपॉर्चुनिटीज़ फाइंड कर सकते हैं। बट Stop Loss लगाना मत भूलिएगा, जब भी कोई ट्रेड करे Stop Loss लगाना मत भूलिएगा। और अगर आपको लग रहा है कि भाई बाजार में वॉल्यूम्स ज़्यादा है या बाजार में वॉलेटिलिटी ज़्यादा देखने को मिलेगी, इवेंट्स ज़्यादा है, तो कोई पोजीशन कैरी फॉरवर्ड ना करें, उसी में आपकी भलाई है। एटलीस्ट इंट्राडे में आप Stop Loss आपको पता होगा और वहाँ पे एग्जिट आप खुद अपने हिसाब से कर सकते हैं, बाय सेल करके या फिर आप Stop Loss लगा के भी पोजीशन से एग्जिट कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपको सीखना है सीखना है ये सारी एनालिसिस, तो क्या कर सकते हैं, आप हमारा कोर्स है Technical Analysis का, जिसमें 28 वीडियोस है, 10 आवर्स का कोर्स है, जिसमें candlestick chart pattern, indicator, Dow theory, Elliott wave theory, time frame का combination, demand supply, psychology, price action, ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा डिटेल में समझाई हुई है। दोस्तों कोर्स काफ़ी एडवांस है, मेरा खुद 15 साल का एक्सपीरियंस है, वो मैंने यहाँ पे पूरा सिखाया हुआ है। इसके साथ साथ प्राइवेट टेलीग्राम चैनल मिलेगा, कोई डाउट है, कोई क्वेरी है मुझे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। नए लोगों के लिए बहुत बढ़िया है, जो लोगों को काम को थोड़ा टाइम हो गया है, छः महीने हो गए हैं बाज़ार को देखते हुए, साल भर हो गया, वो भी इस कोर्स को ले सकते हैं। Buy sell stop loss target कैसे लगाया जाता है, सारी चीज़ें इस पर सिखाई हुई है। साथ साथ Option Strategy और Technical Analysis वाला ऑप्शन का कॉम्बो कोर्स भी है, ये भी चाहे तो आप बाय कर सकते हैं। स्क्रीन पे आपको एक नंबर दिख रहा होगा, उस पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए, नहीं तो ऐप का लिंक भी डिस्क्रिप्शन पे है, उसके थ्रू भी आप कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने nifty banknifty के बारे में बताया आपको, और आशा करूंगा कि उसको उसके नोट्स बना लीजिए, उसको कहीं ना कहीं नोट डाउन कर लीजिए लेवल्स को। बट आपको फिर कहना चाहूँगा कि मैं सेबी रजिस्टर्ड एडवाइज़र नहीं हूँ, मैं किसी तरीके की टिप नहीं देता हूँ। तो आप जो मेरी एनालिसिस है उसको एज अ टिप मत लीजिए। इवन मेरा जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पे भी हम कोई बाय सेल नहीं देते हैं, वहाँ पे भी सिर्फ और सिर्फ हम चार्ट भेजते हैं। बट वो जो टेलीग्राम चैनल है वो आपके लर्निंग के पर्पज़ से बहुत बेटर हो सकता है। आपको डिस्क्रिप्शन पर हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा, उसको भी आप एक बार जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तो आशा करूंगा आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को आप हमारे सब्सक्राइब करें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।